नमस्कार प्यारे बच्चों, आप सबका हमारे YouTube channel physics pinnacle Saharan sir में बहुत बहुत स्वागत है। मैं संदीप सहारण, व्याख्याता भौतिक विज्ञान, government senior secondary school Rani station, जिला पाली, आप सबका स्वागत करता हूँ। आज हम भौतिक विज्ञान के टॉपिकों की सीरीज में आगे बढ़ते हुए एक नए टॉपिक की चर्चा करेंगे। टॉपिक है गाउस प्रमेय के अनुप्रयोग। और गाउस प्रमेय के अनुप्रयोग में गोलीय चालक के कारण किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करना चाहेंगे। हम एक आवेशित गोलीय चालक लेते हैं। आवेशित गोलीय चालक ये समरूप होगा, क्योंकि हम जानते हैं कि गोलीय चालक के पृष्ठ पर या इस पर कहीं भी हम आवेश देंगे तो इसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन होने के कारण, यानी मुक्त आवेश वाहक, इलेक्ट्रॉन आवेश वाहक की तरह काम करेंगे, उस आवेश को ये पृष्ठ के ऊपर ले जाएंगे। यानी जब हम किसी चालक के अंदर आवेश अगर रखने का भी प्रयास करते हैं तो वो आवेश वाहकों के कारण, यानी मुक्त इलेक्ट्रॉनों के कारण इसके पृष्ठ पर चला जाएगा। और जब पृष्ठ पे चला जाएगा तो सारे का सारा आवेश कहाँ हो जाएगा, उसके पृष्ठ पर उपस्थित। जैसे ये गोलीय चालक हमारा, अगर हम इसको यहाँ आवेश देने की कोशिश करें तो ये आवेश यहाँ से निकल के कहाँ फैल जाएगा, इसके पृष्ठ पर, और पृष्ठ पर एक समान रूप से फैल जाता है। एक समान रूप से फैलने का मतलब हुआ कि एकांक आयतन में, एकांक आयतन में आवेश की मात्रा समान रहेगी, यानी इसका हम कह सकते हैं कि ये समरूप आवेशित गोलीय चालक की तरह व्यवहार करेगा। हम एक कैपिटल आर त्रिज्या का एक आवेशित गोलीय चालक लेते हैं, यानी जो हमने एक गोला लिया है उसकी त्रिज्या कितनी है, कैपिटल आर, और इसको आवेश कितना दिया है, इसके पृष्ठ पर आवेश कितना है, क्यू आवेश है। कितना आवेश है, क्यू। ये इसके संपूर्ण भाग में एक समान रूप से फैला हुआ है। हम क्या चाहते हैं कि इसका जो ये केंद्र बिंदु है, इस बिंदु से किसी आर दूरी पर कोई बिंदु पी रखा गया है और उस पी बिंदु पर हम विद्युत क्षेत्र की तीव्रता इसके कारण निकालना चाहते हैं, इसके जो चालक गोले के ऊपर आवेश उपस्थित है। तो इस पी बिंदु की तीन मुख्य स्थितियां बन सकती हैं। नंबर एक कि पी बिंदु गोलीय चालक के बाहर स्थित हो, यानी जो पी बिंदु की दूरी है केंद्र से वो आर से प्रदर्शित है और ये किससे बड़ी हो जाए, कैपिटल आर से। एक केस ये हो सकता है। दूसरा केस हो सकता है कि हमारा पी बिंदु चालक की सतह पे हो जाए, यानी चालक की सतह पे कब होगा, जब स्मॉल are बराबर है कैपिटल आर हो जाए। और तीसरा केस हमारा जो हो सकता है कि पी बिंदु चालक के अंदर हो, यानी जो हमारे पी बिंदु की दूरी है केंद्र से आर, इसका मान कैपिटल आर यानी गोले की त्रिज्या से कम हो जाए। तो हम तीन स्थितियां इसके बारे में देखेंगे, एक एक करके हम देखते हैं। ये चित्र से देख लीजिए आप।
जो ये डार्क लाइन है गोले की, ये हमारा गोला है, ये केंद्र बिंदु ओ है, ये इसकी त्रिज्या कैपिटल आर है। हमारा पहला केस क्या है कि जब गोले के बाहर बिंदु P स्थित हो, जब गोले के बाहर स्थित हो, मान लीजिए ये हमने यहाँ P बिंदु कंसीडर कर लिया इस बिंदु पे, तो हम क्या करेंगे, एक गाउसियन पृष्ठ की कल्पना करेंगे, क्योंकि जो गाउस प्रमेय है वो कहती है कि हमें एक गाउसियन सममित पृष्ठ की कल्पना करनी पड़ेगी। और जब गोला है तो गाउसियन पृष्ठ की वैसे तो प्रकृति ये गोलाकार हो सकता है, ये बेलनाकार हो सकता है, लेकिन इस अवस्था में गाउसियन पृष्ठ अगर हम गोलाकार लेते हैं तो वो ज़्यादा उचित है और वो ज़्यादा सम्मित और सही रहेगा। तो हम क्या करते हैं, ये डॉटेड लाइन है जो, ये हमारा गाउसियन गोलाकार पृष्ठ है, इसका चयन किया हमने। और हम क्या करेंगे, जहाँ P बिंदु है वहाँ एक अल्पांश क्षेत्रफल की कल्पना कर लेंगे ds, और क्षेत्रफल सदिश राशि है, इसकी दिशा क्षेत्रफल या पृष्ठ के लंबवत होती है, जिसकी दिशा को हम किससे प्रदर्शित करते थे, एन कैप से। और इसके ऊपर आवेश कैसा है, धन आवेश। धन आवेश है इस गोले के ऊपर, सतह के ऊपर, तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होगी, बाहर की ओर होगी, और वो भी कैसी होगी, त्रिज्यक। त्रिज्यक का मतलब होता है इसकी त्रिज्या के अनुदिश होती है, यानी त्रिज्या के अनुदिश होने का यहाँ हमारा अर्थ यही है कि इस गोले के पृष्ठ के लंबवत होगी ई का मान प्रत्येक बिंदु पर। हाँ, अलग-अलग बिंदुओं के लिए अलग-अलग हो सकता है, लेकिन रहेगा वो नॉर्मली 90 डिग्री पे। अब मान लीजिए ये हमने यहाँ ds क्षेत्रफल लिया है, इसकी दिशा भी एन लंबवत है पृष्ठ के और विद्युत क्षेत्र की दिशा भी, तो हम क्या कह सकते हैं कि हम गाउसियन पृष्ठ जब ले लेंगे तो ई समानांतर हो जाएगा एन कैप के, यानी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता हमारे अभिलंब एकांक सदिश के समानांतर हो जाएगी। जब समानांतर हो जाएगी तो थीटा का मान जीरो हो जाएगा। थीटा का मान कितना हो जाएगा, जीरो। तो हम देखते हैं गाउस प्रमेय का हम प्रयोग करते हैं। ये गाउस की प्रमेय क्या कहती है कि जो हमने एक पी बिंदु लिया है उस पर एक अल्पांश क्षेत्रफल ds ले लेंगे। ds ले लेंगे तो गाउस प्रमेय के अनुसार E डॉट ds का बंद समाकलन, बंद समाकलन का मतलब है कि ये बंद क्षेत्र होना चाहिए हमारा, और उस क्षेत्र के अंदर जो आवेश उपस्थित होगा केवल वही इसमें सहायक होगा, बराबर है sigma Q upon epsilon naught. Sigma का मतलब है ये कुल आवेश को प्रदर्शित करेगा। तो हम इस डॉट प्रोडक्ट को हटाएंगे, फिर इस समाकलन को हटाएंगे, दो हमारे प्रतिबंध हैं यहाँ पर। तो हम कैसे सोल्व करेंगे, बंद पृष्ठ ई डॉट डी एस को सोल्व करते हैं पहले। ई डॉट डी एस को सोल्व करोगे तो क्या हो जाएगा, डॉट प्रोडक्ट है, डॉट प्रोडक्ट हटाओगे तो क्या हो जाएगा, ई डॉट ऐसे कैसा एन डी एस, ये क्षेत्रफल को हम ऐसे लिख सकते हैं। ई और एन के बीच में डॉट प्रोडक्ट है, डॉट प्रोडक्ट होगा तो कॉस थीटा, और दोनों ई और एन क्या है, समानांतर, समानांतर है तो थीटा जीरो। तो यहाँ से देख लीजिए, ये हमारा फ्लक्स का फॉर्मूला है। ई डॉट डी एस को क्या लिख दिया, ई डॉट डी एस को लिख दिया E D S cos of theta. Cos theta का मान कितना है, जीरो, क्योंकि यहाँ मैंने दे दिया कि ई सतह के लंबवत है और ई अभिलंब सदिश के समानांतर। अभिलंब सदिश का मतलब हो गया यहाँ पर एन कैप के समानांतर है ई, और समानांतर होते हैं तो थीटा का मान हमें पता है कितना होता है, जीरो डिग्री, तो इसलिए कोस जीरो जाएगा, और कोस जीरो का मान कितना होता है, एक। और जब हम कोई भी अल्पांश क्षेत्र लेते हैं, यानी किसी गोले की सतह है ये, ये इस गोले की सतह है, इस गोले की सतह के ऊपर प्रत्येक बिंदु, क्योंकि केंद्र बिंदु से ये समान दूरी पे है, स्मॉल are दूरी पे लिए हैं हमने सारे के सारे गाउसियन पृष्ठ को, तो इस प्रत्येक बिंदु के ऊपर जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता बाहर की ओर वो क्या रहेगी, समान रहेगी। क्यों? क्योंकि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता किस पे निर्भर करती है, ई व्युत्क्रमानुपाती आर स्क्वायर के ऊपर निर्भर करती है, और आर सब के लिए समान है, क्योंकि ये गाउसियन जो हमारा पृष्ठ है उसकी गाउसियन काल्पनिक गोला है उसकी त्रिज्या है, और ये आर जब समान होगी तो ई कांस्टेंट रहेगा सबके लिए। ये हमारा सेकंड प्रतिबंध था। तो हम क्या करेंगे, ई को बाहर ले लेंगे, डी एस अंदर रख लिया। अब डी एस क्या लिया हुआ, छोटा सा अल्पांश लिया, और संपूर्ण अल्पांश लोगे तो गोला बन जाएगा, और गोले का क्षेत्रफल क्या होता है, गोले का क्षेत्रफल होता है four pi R, four pi R square. ये स्मॉल are इसलिए लिया है, हम गाउसियन पृष्ठ की कल्पना करते हैं, यानी गाउसियन गोले की त्रिज्या लेंगे। फिर क्या करेंगे हम, ये हमारा जो समीकरण दो था उसमें डी एस का मान रखोगे तो क्या बन जाएगा, यहाँ बन जाएगा E into four pi R square. ये हमारा इस समीकरण एक का लेफ्ट पार्ट है वो सोल्व हो गया हमारा। अब समीकरण एक में जैसे ही मान रखोगे तो आपको क्या मिलेगा, ये समीकरण एक में मान रखने पर मिल जाएगा E into four pi R square is equal to आवेश कितना था, कुल आवेश क्यू अपॉन एप्सिलॉन जीरो निर्वात में, और ई का मान क्या हो जाएगा, ये आपका ई का मान हो जाएगा। इस फोर पाई आर स्क्वायर को किधर ले जाओगे, एप्सिलॉन के साथ में ले जाएंगे, तो हमारा क्या बन जाएगा, हमारा फॉर्मूला बन जाएगा ये वाला, ई बराबर है Q upon four pi epsilon naught R square. तो आप यहाँ देख पाएंगे कि ई व्युत्क्रमानुपाती आर स्क्वायर है। जब पी बिंदु हमारा, जब हमारा पी बिंदु गोले के बाहर स्थित हो तो उस समय वो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो आर के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होती है। अब हम सेकंड केस देखते हैं कि यदि हमारा गोलीय चालक की सतह के ऊपर अगर हमारा पी बिंदु उपस्थित हो तो उस अवस्था में शर्त क्या होती है, आर बराबर है कैपिटल आर। जब आर बराबर कैपिटल आर है तो हम क्या करेंगे कि जो हमारा ऊपर हमने जो फॉर्मूला निकाला उस आर की जगह पे कैपिटल आर रख देंगे। जब कैपिटल आर रखेंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, ई बराबर है Q upon four pi epsilon naught capital R का स्क्वायर, ये हमारा फॉर्मूला बन जाएगा। उसके बाद हमारा तीसरा केस आता है। तीसरा केस है कि जब पी बिंदु चालक गोले के अंदर हो, यानी आर छोटा हो जाए कैपिटल आर से, इस अवस्था में हम क्या पाएंगे कि ये हमारा गोला है, ये ठोस लाइन है जो हमारी सॉलिड लाइन है, ये हमारा गोला है जिसकी त्रिज्या कैपिटल आर है ओ से। पी बिंदु अंदर लिया, ये पी बिंदु ले लिया हमने, ये अंदर गाउसियन गोला बन जाएगा। इसकी त्रिज्या कितनी है, स्मॉल are, यानी आर छोटा है कैपिटल आर से। अब हम गाउस प्रमेय का इसके लिए जब प्रयोग करेंगे, गाउस प्रमेय क्या है, ई डॉट डी एस बंद समाकलन is equal to Q by epsilon zero. अब यहाँ नोट करने की बात है कि ये क्या है, चालक है। क्या है ये, चालक। और हमने बात की थी कि चालक गोले के अंदर आवेश शून्य होता है। चालक गोले के अंदर आवेश शून्य इसलिए होता है क्योंकि इसके अंदर आवेश वाहक मुक्त इलेक्ट्रॉन है। जैसे ही इसको आवेश देंगे तो वो इलेक्ट्रॉन ने इस आवेश का स्थानांतरण इसके पृष्ठ पर कर देंगे और परिणामी रूप से इसके अंदर आवेश की मात्रा कितनी हो जाएगी, जीरो। जब आवेश की मात्रा जीरो हो जाएगी तो हम इस गाउस प्रमेय के प्रथम समीकरण में मान रखेंगे तो यहाँ क्यू को जीरो रखते ही क्या हो जाएगा, ये हमारा राइट पार्ट है वो जीरो बन जाएगा, left part E dot D S रहेगा। हम राइट लेफ्ट लेफ्ट पार्ट को जब सोल्व करेंगे ई इंटू डी एस को, तो क्षेत्रफल गाउसियन पृष्ठ का कितना हो जाएगा, फोर पाई आर स्क्वायर. और इसको जब हम इधर लेके आएंगे तो हमारा ई की वैल्यू क्या हो जाएगी, ई बराबर है शून्य। तो ये यहाँ ध्यान देने की बात ये है कि जिस तरीके से हमारी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता गोलीय कोश के लिए थी, सिमिलर गोलीय चालक के लिए भी उसी तरह का आर्टिकल होगा। बस अंतर ये रखना है कि गोलीय कोश के अंदर पदार्थ नहीं होता और पदार्थ नहीं होने के कारण आवेश उपस्थित नहीं होता, जबकि ठोस गोलीय चालक के लिए गोले के अंदर पदार्थ होता है, लेकिन आवेश वाहक इलेक्ट्रॉन उपस्थित होने के कारण ये आवेश का स्थानांतरण इसके पृष्ठ पर कर देते हैं। और जब इसके पृष्ठ पर कर देंगे तो इसका ये मतलब हुआ कि इसके अंदर आवेश शून्य हो जाएगा। अब हम ग्राफ देखते हैं कि आर के साथ किस तरीके से परिवर्तन करेगा। ये मैं एक गोला बना देता हूँ, ये हमारा ठोस गोला है।
ये केंद्र बिंदु ले लिया, इसकी त्रिज्या ये कैपिटल आर है। तो आप देखेंगे केंद्र बिंदु ये जीरो है। हम इससे जब इसके पृष्ठ की ओर दोनों साइड बढ़ते हैं, राइट साइड बढ़ो या लेफ्ट साइड बढ़ो, क्योंकि त्रिज्या दोनों साइड है, ये दोनों साइड बढ़ेंगे। इस गोले के अंदर की विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितनी है, जीरो। तो ये इसके अंदर इधर भी जीरो रहेगी, इधर भी जीरो रहेगी। कब तक रहेगी zero, R less than capital R. अब हम क्या होगा, जब इससे के पृष्ठ पर पहुंच जाएंगे, ये इसके पृष्ठ है कैपिटल आर, यानी दूरी का मान इसकी त्रिज्या के बराबर। पृष्ठ पे जाते ही हमारी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या थी, Q upon four pi capital R का स्क्वायर। तो यहाँ मान हो गया। हम देख पा रहे हैं कि इसके पृष्ठ पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता इसकी त्रिज्या के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती है। जब हम इससे और बढ़ते हैं, यानी जब हम गोलीय जो हमारा गोला था इसकी पृष्ठ से बाहर जाते हैं, यानी पी बिंदु बाहर की तरफ हो, तो हमने क्या पाया था, ई व्युत्क्रमानुपाती आर स्क्वायर था। तो यानी जैसे जैसे आर का मान बढ़ाते जाएंगे, ये दूरी का मान बढ़ाएंगे, चाहे लेफ्ट साइड हो या राइट साइड, क्योंकि आर पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों अवस्थाओं में रखने पर आर स्क्वायर क्या होगा, पॉजिटिव, और ई की वैल्यू क्या रहेगी, पॉजिटिव। तो इसलिए इस चीज़ का फर्क नहीं पड़ेगा। तो हम जैसे जैसे इसको दोनों तरफ यानी दूरी का मान बढ़ाते हैं, इसके केंद्र से जैसे जैसे दूर जाएंगे तो आर का मान बढ़ने से ई के मान में कमी होगी और ये ग्राफ हमारा नीचे की तरफ ऐसे चला जाएगा, ये कम हो जाएगा ई व्युत्क्रमानुपाती आर स्क्वायर। तो हम क्या कह सकते हैं, हम इससे ये कह सकते हैं कि गोले के अंदर हमारी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य है, गोले के पृष्ठ के ऊपर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता अधिकतम और गोले के बाहर जाने पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता में कमी होती चली जाती है। इस तरीके से हम इसका ग्राफ देख सकते हैं कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता दूरी के साथ किस प्रकार परिवर्तित होती है। ये हमारा आज का टॉपिक था। हम मैं नेक्स्ट टॉपिक में इन जो हमने गाउस प्रमेय के तीन अनुप्रयोग पढ़े हैं, गोलीय कोश के लिए, ठोस अचालक गोले के लिए और गोलीय चालक के लिए, हम नेक्स्ट टॉपिक में इन तीनों के न्यूमेरिकल के ऊपर चर्चा करेंगे। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा इसको सब्सक्राइब करें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक इसको पहुंचाएं ताकि सब बच्चे अपनी पढ़ाई को निरंतर जारी रख सकें। एक बार फिर मैं संदीप Saharan, व्याख्याता भौतिक विज्ञान, राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय रानी स्टेशन, जिला पाली, आप सबका बहुत बहुत अभिनंदन करता हूं। आप हमारे यूट्यूब चैनल से जुड़े रहें, आपको भौतिक विज्ञान के नए नए टॉपिक और वो भी लगातार चैप्टर वाइज मिलते रहेंगे। मैं आप सबके उज्जवल भविष्य की कामना करता हूं। धन्यवाद।